हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टू माइच चैनल मैं अनुपमा आप सब की अपनी चैनल अनुप की व्लोग में स्वागत करती हूं कैसे हो आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे अगर आप सबको मेरे वीडियो अच्छी लगती है तो प्लिस लाइक शेर सब्सक्राइब क आज मेरी बेटी फूल में पानी पटा रही है अभी थोड़ी देर पहले बोल रही थी पानी में फूल पटा रही हूं बिल्कुल ही नटकट है आज मौसम बहुत ही गरम हो रखा है आप केदर मौसम कैसा है प्लीज मुझे कमेंट करके बताईएगा ये पिहू छुट्टे स में ऐसे आजकल कितने सारे पेर कट रहे हैं तो अपने चत पे भी तो कम से कम कुछ फूल पॉधे लगाया ही जा सकता है चत की रौनक भी बढ़ती है और हमारे आसपास में हड़ियाली भी रहती है उससे अपिरु को ना नानी का फैल्ब करना बढ़ा अच्छा लगता है और खास करके ये फूलों को पानी देना अध willingnessना है चोटे छोटे बालटी में पानी डालेगी और देखो एस चोटे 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 करके दीरे दीरे चोटे चोटे बाल्ती में पानी भरके धीरे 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 करके सब फूल में पानी देदेगी यह देखो फोटो सुट करवाई यह बाल्ती लेके फोटो सुट अब यह देखो फिर से आ गई पानी खाता हम अभी बाल्ती गें देखो मग गिरा न यह डर गई तक Created Co day कुड़ी पी देखो फूल कैसे सूख गया यह हमारे हिएधर होता है ना कूरूल का पेर हूँ चुरूप में इसको भी पानी की सूख fits देखो हृ आइ मेरी लड़ इसी सQué मस्ती करेगे एक को मेरी मम्मी बैटके वाओल देख रही है दिए पर से आ गई पानी कतम हो गया इसके वालटी में फिर पानी लेने के लिए अब देखो ठक गई है ठक है लेकिन ऐसे ही मस्ती मजा करते करते ही अपना काम कर लेगी बच्चों को थोड़ा थोड़ा ये सब चीज काम भी सिखाना चाहिए जिसे क्या होता है बच्चों को फूल पौदो हर्याली के बारे में भी उसको कुछ नॉलेज होगा कि हमें कैसे प तुलसी जी का पधर ये Back iya तुलसी जी के पधर में पटा दी और उनको बाल्टी भी एगए और वह बाल्टी भी देखो कैसे अब आ गई हटा ली मस्ती करेगी मिधिन के साथ तों सबहें है इसका पूरा दिन चलते रहता आपके दर कैसा मौसम है नीचे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा अगर आप सबको मेरी वीडियोज अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक से और सब्सक्राइब कीजिएगा तब तक लिए बाबाई नमस्ते